गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम लोगों ने NumPy स्टार्ट कर दिया था, उसी सीरीज़ में कंटिन्यू करते हैं इसको। NumPy में हम लोगों ने बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ लिया था कि एरेज क्या होते हैं। एरेज क्या होते हैं? Basically they are the collection of homogeneous type of elements ठीक है ना? सिमिलर टाइप की वैल्यूज़ होंगी जिनको एक साथ स्टोर करके रखते हैं तो क्या फॉर्म करते हैं? एरे लिस्ट होती है मल्टीपल वैल्यूज़ होल्ड करती है बट लिस्ट सिमिलर टाइप की वैल्यूज़ को होल्ड नहीं करती, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वैल्यूज़ को होल्ड करती है। और भी डिफरेंस है, वो हम आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे। तो यहाँ एनाटॉमी ऑफ़ NumPy एरेज की बात की गई कि जो NumPy एरे होगा उसके स्ट्रक्चर के बारे में, उसमें क्या क्या टर्म्स हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले एक्सिस। एक्सिस आपको बताता है कि जो एरे आपने बनाया है वो कितने डायमेंशन का, वन डी है, टू डी है या थ्री डी है। तो जो डायमेंशन होगा वही एक्सिस होगा। जैसे फ़र्स्ट वाला वन डायमेंशन का है, दूसरा वाला दो डायमेंशन का है और तीसरा वाला तीन डायमेंशन का है, तो ये उसकी एक्सिस हो जाएगी। नेक्स्ट होता है रैंक। रैंक जो होती है वो एक्सिस की वैल्यू ही होती है। जो एक्सिस की वैल्यू होगी वो आपका रैंक बताएगा। फ़र्स्ट वाला जो एरे था वो वन डी वन एक्सिस का था तो उसकी रैंक वन हो जाएगी। दूसरा वाला एरे टू डी था, उसका एक्सिस टू था तो इसकी रैंक टू हो जाएगी। तीसरा वाला थ्री डी था जिसकी एक्सिस थ्री थी, तीन एक्सिस थी उसमें, उसकी रैंक थ्री हो जाएगी। शेप जो है वो ये बताता है कि नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स उसमें कितने आ रहे हैं, नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स आपके एरे में कितने हैं। तो फ़र्स्ट वाला है उसमें आपके पास one two three four five five elements हैं तो इसकी शेप फाइव हो जाएगी। सेकंड वाला एरे जो है टू डी, उसमें टू रोज और फाइव एलिमेंट्स है तो टू कॉमा फाइव हो जाएगा। थर्ड वाला जो एरे है थ्री डी जो आपके पास है उसमें three rows comma three columns comma two, तो three comma three comma two का स्ट्रक्चर ये बताएगा, इसकी शेप बताएगा। डेटा टाइप या डी टाइप वो ये बताता है कि किस टाइप की वैल्यू ये होल्ड करके बैठा है बैठा है इंटीजर, फ्लोट या जिस टाइप की वैल्यू आप इसमें डालते हैं एरे में वो आपको डी टाइप बताता है। आइटम साइज जो भी डी टाइप होगा उसकी साइज, आपने जो डेटा टाइप लिया है उसकी साइज क्या है, इंटीजर फोर बाइट का है, फ्लोट एट बाइट का है, तो जो साइज है वो ये बताएगा आपको, ठीक है। तो ये यहाँ पे एट्रीब्यूट कुछ यूज़ किए गए हैं, उनको देखते हैं। एरे नेम डॉट शेप, तो वो शेप बता देगा आपको। Array name dot item size, तो आपको डेटा टाइप की साइज बता देगा। और टाइप ब्रैकेट के अंदर जो है ब्रैकेट के साथ यूज करते तो ये फंक्शन है, ऊपर वाले शेप और आइटम साइज एट्रीब्यूट से, और टाइप ये है जो मेथड है, फंक्शन है। ये टाइप आपको बताएगा कि बेसिकली किस टाइप का स्ट्रक्चर है। यहाँ देखिए एनपी डॉट एरे लिया जिसमें फोर एलिमेंट्स हमने ऐड किए, one comma two comma three comma four, और वो ए वन से एरे बना दिया हमने। इसी तरीके से ए टू लिया जो टू डी एरे है जिसमें two comma four comma six first row के एलिमेंट्स हैं और one comma three comma five second row के एलिमेंट्स हैं। अब type A one type A two किया तो टाइप हमें क्या बता रहा है, NumPy dot N D array, कि भैया ए वन भी एक एन डी एरे है, ए टू भी एन डी एरे है। ए वन डॉट शेप मैंने चेक किया तो शेप क्या बताता है हमें, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। फर्स्ट वाली एरे में कितने एलिमेंट्स हैं, four. A two dot shape किया तो टू कॉमा थ्री मतलब two rows and three elements. अब आपने किया A two dot item size, आइटम साइज़ किया, आइटम साइज़ में मैंने आपको बताया था कि आइटम साइज़ आपको ये बताएगा कि इंडिविजुअल एलिमेंट जो है किस टाइप के, इंटीजर टाइप के, उनकी साइज़ कितनी होगी। यहाँ पे जो इंटीजर, इंटीजर कितने बाइट का होगा, फोर बाइट का होगा, तो फोर आंसर आ गया। A one dot data type आप चेक करेंगे डी टाइप, तो it will return int, integer value है तो ये इंट रिटर्न कर देगा आपको। अब यहाँ पे देखिए जो चीज़ पहले बोल रहे थे कि पाइथन लिस्ट और NumPy एरे दोनों में क्या डिफरेंस है और क्या सिमिलैरिटी। देखिए दोनों के दोनों मल्टीपल वैल्यूज स्टोर करवाने के काम में आते हैं, बस डिफरेंस ये है कि एरे आपका होमोजेनियस टाइप ऑफ वैल्यूज रहता है, सिमिलर टाइप की वैल्यूज को स्टोर कराता है, जबकि लिस्ट जो है वो डिफरेंट टाइप की वैल्यूज को स्टोर करवा लेती है। सिमिलैरिटी की बात करें तो ये एरे आपके सामने बनाया हुआ है, एरे और लिस्ट दोनों में इंडेक्सिंग होती है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड वैल्यू डाली जाएंगी और दोनों की फॉरवर्ड और बैकवर्ड इंडेक्सिंग होती है। Forward indexing always zero one two three plus one के फॉर्म में चलेगी, बैकवर्ड इंडेक्सिंग पीछे से स्टार्ट होगी, minus one minus two minus three minus four करते हुए आगे बढ़ेगी। अब यहाँ डिफरेंसेस की बात करें पाइथन और लिस्ट और NumPy एरे की, तो देखिए पाइथन लिस्ट जो है उसमें आप वैल्यूज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब उसकी साइज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एरे में ऐसा पॉसिबल नहीं है, एरे में जितनी आपने वैल्यूज़ का एरे बना दिया अब नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसमें उतने ही रहेंगे। अगर आपको रिप्लेस करना है तो किसी नंबर को, वैल्यू को चेंज कर दीजिए आप, बट आप उसको साइज़ को बढ़ा नहीं सकते। एरे जो होगा वो हमें भी पता है सिमिलर टाइप की वैल्यूज़ को होल्ड करेगा, होमोजेनियस टाइप की वैल्यू को होल्ड करेगा। टेक्निकली देखा जाए तो ये लेस मेमोरी ऑक्यूपाई करता है लिस्ट के कंपैरिजन में, ठीक है। सेकंड थिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस एरे की, ये वेक्टराइज्ड ऑपरेशन को अलाउ करता है, लिस्ट अलाउ नहीं करता है। आपका जो एरे है वो वेक्टराइज्ड ऑपरेशन को अलाउ करता है। कैसे, देखिए ए वन एक एरे लिया मैंने, array one two three four, A one को मैंने प्रिंट करवाया तो मुझे मिला array one two three four की भैया ए वन की values one two three four है। लिस्ट को प्रिंट कराया एल I S T करके कोई लिस्ट बनी हुई पहले उसकी वैल्यू भी इसने दिखा दी वन टू थ्री फोर, मतलब आपके पास एक ए वन एरे है जिसकी value one two three four है, लिस्ट है जिसकी value one two three four है। आपने लिखा list plus two, vector operation कराना चाह रहा हूँ कि मतलब वन टू थ्री फोर जो वैल्यू लिस्ट में पड़ी है वो सब दो दो से बढ़ जाए। पर अगर लिस्ट पे आप प्लस टू करेंगे, वेक्टराइज्ड ऑपरेशन लगाएंगे तो इट विल शो एरर, देखिए नीचे एरर शो हो रहा है। और अगर मैंने लिखा ए वन प्लस टू, तो ए वन जो एरे है उसकी वैल्यू है one two three four, plus two कर दिया तो मतलब सारी वैल्यू दो दो से, हर इंडिविजुअल वैल्यू दो दो से जंप कर जाएगी। तो वन हो गया थ्री, टू हो गया फोर, थ्री हो गया फाइव और फोर हो गया सिक्स। इसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल देखिए इधर, देखिए लिखा है A one two colon four equals to minus five, मतलब टू से लेकर फोर तक जो वैल्यूज हैं वो सब क्या हो जाए माइनस फाइव। तो देखिए फोर तक नहीं जाएंगे, एक वैल्यू कम तक जाएंगे, टू से थ्री तक, फोर से एक वैल्यू कम तक जाते हैं और उन दोनों वैल्यूज को टू और थ्री वाली जो दोनों वैल्यूज है उनको हम किससे रिप्लेस कर देंगे, माइनस फाइव से। देख लीजिए एरे ने आउटपुट क्या दिया आपको, one comma two comma minus five minus five. और लिस्ट में जब हमने ये चीज़ करने की कोशिश की तो इसने क्या शो कर दिया, एरर। ठीक है, अगर कुछ चीज़ समझ नहीं आई हो तो क्लास में बात करते हैं, व्हाट्सएप पे क्लास लेंगे तब अपन डिस्कस करेंगे। कोई भी डाउट हो आप शेयर कीजिएगा, उसका सॉल्यूशन वहीं पे मिल जाएगा आपको। और ये सारे नोट्स आपको कॉपी में करने हैं। और आज बहुत छोटा स्लाइड बनाया है, वीडियो इतना ही है। Thank you.